हेलो दोस्तों, welcome to Veenaaz kitchen. Sattu की लिट्टी तो सभी को बहुत पसंद आती है। आज हम बनाएंगे sattu की बहुत ही टेस्टी खस्ता सी kachori. तो चलिए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। sattu ki kachori बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप मैदा लिया है और एक कप आटा लिया है। आप चाहें तो इसे सिर्फ मैदा या फिर सिर्फ आटे से भी बना सकते हैं। अब सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक चम्मच अजवाइन लिया है। इसे अच्छी तरीके से क्रश करके हम इसमें डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। इसके बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। तो अब मोयन के लिए हम इसमें वन फोर्थ कप तेल या फिर घी मिक्स करेंगे। अच्छी तरीके से आटे के साथ मोयन को पहले मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका एक सख्त आटा लगाएंगे। आटे को हमें बहुत अच्छे से अभी नहीं गूंदना है, बस सारी चीज़ों को एक साथ मिक्स कर लेना है अच्छी तरीके से। और इसे हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढककर छोड़ेंगे ताकि ये बहुत अच्छे से फूल जाए और उसके बाद हम इसे गूंदेंगे। अब आटे पर हम एक चम्मच तेल डालेंगे, अच्छी तरीके से इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे और बस इसे ढककर पंद्रह से बीस मिनट के लिए ऐसे ही रहने देंगे। kachori के अंदर भरने के लिए हम sattu की फिलिंग तैयार करेंगे। तो यहाँ पर तीन चौथाई कप हमने sattu इस्तेमाल किया है, लगभग डेढ़ सौ ग्राम। इसमें हम मिक्स करेंगे आधा चम्मच क्रश किया हुआ अदरक, आधा चम्मच क्रश किया हुआ लहसुन, दो चम्मच हम डालेंगे बारीक कट की हुई हरी मिर्च, स्वाद के अनुसार धनिया और एक चौथाई कप के लगभग हम इसमें बारीक कट किया हुआ प्याज मिलाएंगे। अब इसमें मिक्स करेंगे एक चौथाई चम्मच काला नमक, आधा चम्मच हम इसमें अजवाइन को क्रश करके अच्छे तरीके से डालेंगे, एक चौथाई चम्मच कलौंजी मिलाएंगे, एक चौथाई चम्मच ही काली मिर्च का पाउडर मिलाएंगे। अब इसमें दो बड़े चम्मच डालेंगे नींबू का रस, इसके साथ ही स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और दो चम्मच हम डालेंगे इसमें सरसों का तेल। आप चाहें तो अचार का मसाला भी इसमें मिक्स कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब sattu के मिक्सचर में बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाना है और अच्छे तरीके से हमें इसे मिक्स करते जाना है। ये मिक्सचर जो होता है बिल्कुल भी गीला नहीं होता है, दरदरा होता है, बिल्कुल दानेदार होता है, लेकिन एकदम ही सॉफ्ट होता है। अब sattu की फिलिंग एकदम तैयार हो गई है और आटे को भी हमने पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ दिया था, तो इसे भी तैयार कर लेते हैं। एक चम्मच और हम इसमें तेल डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से गूंद लेंगे। आटा भी हमारा अच्छी तरीके से गूंद कर एकदम सॉफ्ट तैयार हो गया है। अब इसे हम बराबर भागों में इस तरीके से छोटी-छोटी लोइयों में तोड़ लेंगे। इसके ऊपर हम हल्का सा ऑयल लगाएंगे और इसकी गोलियां तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से अब हम एक पेड़ा बनाएंगे और इसे इस तरीके से बीच में से गहरा करेंगे ताकि इसके अंदर sattu की फीलिंग भर सकें। तो बहुत ज़्यादा मोटा और बहुत ज़्यादा पतला हमें नहीं करना है। अब एक से डेढ़ चम्मच sattu की फीलिंग को हमें इसके अंदर डालना है और अच्छी तरीके से अब इसे हम चारों तरफ से कवर करके पैक कर देंगे। जितना भी एक्स्ट्रा आटा ऊपर में रहेगा उसे हम निकाल देंगे और अच्छे से kachori को ऊपर से पैक कर देंगे ताकि डीप फ्राई करते समय sattu बाहर ना निकले। kachori को हमें बेलना नहीं है, हथेली के किनारे वाले भाग से हमें इस तरीके से प्रेस करते हुए इसे kachori का शेप दे देना है और kachori हमारी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। तो चलिए अब हम इसे डीप फ्राई करते हैं।
तो डीप फ्राई करने के लिए सबसे पहले हमें तेल के टेम्परेचर पे बहुत ध्यान रखना होता है। तेल का टेम्परेचर बिल्कुल भी हाई नहीं होना चाहिए, नहीं तो sattu ki kachori अंदर से कच्ची ही रह जाएगी और ऊपर से बहुत डार्क कलर आ जाएगा। तो जिस तरीके से हम kachori तलने के लिए गैस की फ्लेम को पहले लो रखते हैं और जब kachori फूल कर ऊपर आ जाती है तब हम गैस की फ्लेम को मीडियम करते हैं। उसी तरीके से हमें इसे भी फ्राई करना है। तो ये देखिए कचौरियाँ फूल कर एकदम ऊपर आ गई है। हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देते हैं और अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक के हम सारी कचौरियों को तल लेंगे। तो ये देखिए, देखने में ही कितनी खस्ता लग रही है कचौरियाँ। बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है कचौरियों पर और एकदम ऊपर से लेयर जो है क्रिस्पी हो चुकी है। sattu ki kachori एकदम तैयार है। इसे गर्मा गर्म चटनी के साथ सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को Like share ज़रूर करें और आप भी इसे घर में ट्राई ज़रूर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे subscribe करना ना भूलें। ऐसी और रेसिपी देखने के लिए बने रहिए Veenaaz Kitchen के साथ। धन्यवाद।